हरे चने का होला खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है हम उसे कभी भून कर खाते हैं या कभी कच्चा खाते क्या कभी आपने हरे चने की सब्जी खाई है नई खाई है तो फिर ये वीडियो आपके लिए नमस्कार दोस्तों मैं घंसियाम चरूशिया और आप देख रहे हैं जाय की चने रेसे भी यूटूब चनल और आज मैं आपको हरे चने की बहुत सांदार रेसे भी दही में बना करके बताऊंगा यदि वीडियो पसंदा तो लाइक करना सेर करना चनल पहले बारा है तो हमारे चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना शुरूआत करते हैं यह द हम इन सभी चनों को हरे चनों को इसमें डाल देंगे 8-10 मिटें उबालेंगे जब तक उबलते तब तक हम दूसरे त्यारी करते हमने लसा नदरक और एक बड़े साइज का प्याज लिया है इन तीना को हम अच्छा सब पेस्ट बना कर रख लेंगे आप चाहां तो प्याज क बन चुका है और यह चैने भी अच्छे से बाइल हो चुके हैं यह देखे कि दम सॉप्ट हो गए हैं यह आपको दिखा देता हूं यह चलो साइड में रख देते हैं और हमने ले लिए कड़ाई और कड़ाई में हम को किंग आइल लेंगे दो से तीन चमस को किंग आइल प्रक्राइद हो बूमा करे बीच और इस अच्छे से चुटक चुके हैं अब इसमें हम डालां लेंगे अधरक ले सर्च कर दो लख्सन और प्याज व्सको डाल देंगे दोस्तों इसे हम अच्छे से भून लेंगे और इसे हम तब तक भूनेगी ज़ब तक कछ बंव नहीं बदल जाता यह पूरी पाने इसका निकल नहीं जाता त यह आदी चम्मझ रिफैंक गहली पाउडर और साथ में हम डालेंगे देर से डो चम्मझ धनिया पाउडर भिया मैं तो मैंने 10 बेश्च म्हाइट का इस्तेमाल किया है और अब हम दही में इने अच्छे से मिला लेंगे और अब अच्छे ज्यादा खट्टा वाला दही इस्तेमाल करें ज्यादा खट्टा दही होगा तो थोड़ी सब्ची में थोड़ी सी खटास आएगी इसलिए ताजा दही इस्तेमाल करें आप इधर हम देखते हैं कि हमारे अधरक लेशन अच्छे से भून चुके हैं और अब हम इसको डाल दें अगे हम इसमें डाल लेंगे और वह जब हम यह सभी मिश्रण हम डालेंगे उस दोरान हमको फ्लेम को कर देना है लो knapp कुल लो इसलिह करना है क्योंकिquest सकता है वैसे दही तो फटेगा नहीं क्योंकि हमने दही मैं धनिया मिर्च और utens द्धाइं नहीं कई वार क्या होता है कि हम डारेक्ट द्धै डालते तो सब्सक्राइब आप बगण जाते हैं इसलिए मैं पहले मिला कर आपको बताया अब अज्य द्धै अच्छे से भून चुका है मसालों के साथ में और यह चोड़े टौमाटर डाल देते हैं यह optional है आप डालना चाहें तो डाले आने था न डाला यह क्योंकि बहुत ज्यादा पक्के थे ज्यादा खटे नहीं इसलिए में डाल लिए और इसमें डाल दिया है नमक थोड़ा सा और यह हरी मिर्च में डालना हूं तीन हरी मिर्च है इसमें लंबे काट लिया और बीच में से चिरा लगा कर इसमें मिनिट डाल दिया है और आप चाहें तो इन्हें इसके भी कर सकते ही आप सुना लए अनिवार नहीं है और अब हम डालना है कसूरी मेथी तो दोस्तों कसूरी मेथी डालना दोहत जरूरी है इ फ्लेवर भी अच्छा अतार सब्जी का और अब हम इसमें डालेंगे यह चने उबले हुए हरे चने हमने अभी हुआ लिया था और दोस्तों इसे आपको इस तरीगे से अच्छे से भूनना है अभी इसे दो से तीन मिनिट ऐसे मीडियम फ्लेम पर भूनते रहे ताकि जो हमें नमक और मसाले बगरा डाले हैं उसका फ्लेवर चनों के अंदर चला जाए उचली मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इस तरीगे से इसे में और पकाऊंगा फिर हम इसमें डालेंगे पानी प हमको थिक रखना है या एकदम पतली रखना उसके साब से हम पानी इसमें डालेंगे तो चलू में इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और आप इसे हम थोड़ा देर पकने के लिए छोड़ा देते हैं तो अब हम देखेंगे यह हमारी ग्रेवी एक दिम बहुत अच्छे बन चुकी है हमको जैसे ना तो बहुत ज्यादा पतली है ना बहुत ज्यादा ठीक है यह मीडियम है तो इस तरीके के हमें ग्रेवी रखना है चलो थोड़ी देर और इस तरह से हमें से चलाते रहेंगे ढख ढख कर पकाएंगे इसको हम और फाइनली यह सब जीवन करके तय तयार हो चुके कोई देखो तेल एकदम इसके उपर आ चुका है ना बहुत अच्छे से यह पाक चुकी है और इसमें हम डालेंगे गरम मसाला आदी चमस हमने इसमें गरम मसाला डाला है और हरी धनिया बत्ती डाल दी है स्वाद और खुस्बू के लिए लीजे दोस्तों यह सांदार हरे चने की सबजी दही के साथ में बन करके तयार हो चुकी है और इसे अब हम ठक देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे कर देते हैं कि इसको बन और अब देखिए हम इसे सर्व करते हैं आपके वीडियो यह रेशिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करना सेर करना और हमारे चैनल पर आप पहले वार आये हों तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए और आल को जरू सेलेट कर लिए ताकि इस तरह की रेसे वीडियो हम आपक तक पहुचाते रहें और आप देखते हैं